हमें आश्चिरी होता है कि सूरच मुखी का पौदा हमेशा सूर्य की तरफ मूँ क्यों रखता है? यहापेड ऐसा कैसे कर लेता है? तो आईए जानते हैं इसके पीछे का असली वज़़ वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दे दोस्तों सूरच मुखी के फूलों की सबसे बड़ी खासियत यहाँ होती है कि यह हमेशा उसी तरफ मू किये रहता है जिस तरफ सूरच जाता है यह दुनिया का अकेला फूल है जो पूरे दिन में कई बार अपनी दिशा बदलता है दिन की शुरुआत में यह पूर्व दिशा की और रहता है और दिन का अंत होने पर यह पश्चिम दिशा में पहुंच जाता है सूर्योदे से पहले आप पाएंगे कि सभी फूल पूरत दिशा की तरफ है क्या आपको पता है कि सूरच मुखी का फूल सूरच के उगने की दिशा यानी की पूर्व इस्ट की तरफ क्यो मू किये रहता है इसका सवाल का जवाब है हीलियो ट्रॉपिसम वैग्यानिकों का कहना है कि सूरच मुखी के फूल सूर्य की दिशा में हीलियो ट्रॉपिसम के कारण होता है अब सवाल उठता है ये हीलियो ट्रॉपिसम आखर क्या होता है जिसके तहट सूरच मुखी के फूल सूर्य की दिशा की तरफ ही गती करते हैं तो हम आज आपको पता दे कि साल 2016 में हुई एक रिसर्च से ये पता चला है कि जिस तरह इंसान के शरीर के अंदर एक बायोलेजिकल क्लॉक होता है उसी तरह सूरच मुखी के फूलों में भी एक खास तरह की व्यवस्ता होती है जिसे हीलियोट्रोपिसम कहते हैं दूसरे अरधों में इसे सूरच मुखी की जैविक घड़ी भी कहा जाता है सूर्य की किर्णों को डिटेक्ट करके फूलों का उस तरह मोडने को प्रेरित करते हैं जिस तरह सूर्य है यह फूल रात में आराम करते हैं और दिन में सूर्य की रोशनी पाते ही ये एक्टिव हो जाते हैं यानि की सूर्य की रोशनी जैसे जैसे तेज हो जाती है ठीक उसी तरह सूर्य मुखी के फूल की भी सक्रियता बढ़ती है सूरज मुखी की जड़, पत्ते, फूल और बीज में इतने पोशक गुन होते हैं कि आयुरवेद में सूरज मुखी को औशधी के रूप में प्रयोग किया जाता है कई रोगों में सूरज मुखी का प्रयोग औशधी के रूप में किया जाता है सूरज मुखी के बीजों का इस्तेमाल तेल बनाने के लिए किया जाता है जो पोशक तत्वों से भरपूर होते है